नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में मैं बना रही हूँ DoubleZipperPouch, जिसका यूज़ आप ना सेविंग किट की तरह कर सकते हैं या फिर मेकअप किट की तरह कर सकते हैं, या कोई भी आपके पास छोटी मोटी चीज़ें हो जैसे पेन वगैरह, सबको एक साथ एक जगह ऑर्गेनाइज करके इसमें आराम से रख सकते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा है लेकिन मैंने इसमें हर एक चीज़ डिटेल में बताने की कोशिश की है ताकि जो नया नया बैग बनाना सीख रहे हैं, जिनको सिलाई नहीं आती है, वो अगर इस तरह का पाउच बनाना चाहें तो वो भी आराम से बना लेंगे। इस तरह का जो पाउच होता है बहुत ही यूज़फुल होता है, तो आप भी इसको ट्राई करें। तो आइए शुरू करते हैं पाउच को बनाना। सबसे पहले हमें चाहिए होगा अस्तर। अस्तर के लिए आप कोई भी नया पुराना कपड़ा ले सकते हैं। फिर उसके ऊपर रखना है फोम। अगर आपको फोम नहीं मिल पा रहा है ना, तो आप उसकी जगह जो शॉपिंग बैग, जो कैरी बैग आता है उसको ले सकते हैं, या फिर आटा और चावल की जो बोरी आती है उसको भी ले सकते हैं। फिर उसके ऊपर रखेंगे ये मेन फैब्रिक। अब तीनों को मिला के हमें एक पीस बनाना है, यानी कि क्विल्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से इसको क्विल्टिंग करना शुरू करेंगे। एक साइड सिल लेंगे, फिर उसके बाद दूसरी साइड भी सिल लेना है। तो इस तरह से ये देखिए क्विल्टिंग पूरी हो चुकी है। अब उसके बाद पूरा क्विल्टिंग करने के बाद ना साइड से जो भी एक्स्ट्रा अस्तर फोम है ना, सबको काट के बराबर कर लेंगे चारों साइड से। तो अब इस तरह से इसकी क्विल्टिंग हो चुकी है। अब इसका नाप देख लेते हैं। तो इसकी जो लंबाई है वो है पंद्रह इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है बारह इंच। फिफ्टीन बाई ट्वेल्व का ये एक पीस रेडी हुआ है। अब क्या करना है हमें, यहाँ पर ऊपर से ना तीन इंच पे निशान लगाना है। तो यहाँ पर तीन इंच पे निशान लगाने के बाद अब इसको कट करना है। अब इसको कट करने के बाद ये जो छोटा वाला पीस है, अब यहाँ से देखिए ये बारह इंच है ना, तो बारह इंच लंबा दो पीस हमें जिप को लेना है। तो ये देखिए जिप की लंबाई बारह इंच रखनी है, थोड़ा सा लंबा मैंने लिया है, जो एक्स्ट्रा होगा उसको बाद में कट कर लेंगे। अब यहाँ पर निशान लगा लें ताकि बाद में ऐड करते समय, जोड़ते समय दिक्कत ना हो। अब इस तरह से हमें चार अस्तर लेना है पॉकेट बनाने के लिए। चारों की जो लंबाई चौड़ाई है वो बिल्कुल बराबर है। तो अब मैं आपको बता देती हूँ किस हिसाब से इन चारों का नाप लेना है। तो ये देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो तो उतनी है बारह इंच, इसकी जो ऊंचाई है वो है सात इंच। सात इंच हमने कैसे लिया है, जो हमारा मेन फैब्रिक था उसकी लंबाई थी टोटल पंद्रह इंच, तो पंद्रह का जो आधा होता है वो है साढ़े सात इंच। तो थोड़ा सा उसे आधे से कम ही रखना है। तो ये देखिए जितना कि मेन फैब्रिक होगा उसका हाफ से थोड़ा सा एक, एक इंच लगभग कम रखना है। अब जो ऊपर की तरफ से हमने पीस कट किया था उसमें हमें जिप को लगाना है। तो ये जो सीधी साइड है ये देखिए ये अंदर की तरफ रहेगी, सीधी साइड इस तरह से अंदर की तरफ रखेंगे और फिर दोनों को मिला के इस तरह से सिल लेना है। तो यहाँ पर ये मैं आपको एक एक पीस सील के दिखा रही हूँ, आप चाहे तो साथ में जो अस्तर है उसको भी रख के सिल सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अच्छे समझ में आ जाए इसलिए पहले मैंने ये जिप को ज्वाइन किया है। अब उसके ऊपर ये जो पॉकेट वाला कपड़ा है इसको देखिए जो सीधा पार्ट है उसको अंदर की तरफ रखेंगे नीचे की तरफ, और यहाँ पर इस तरह से मिलाते हुए सिल लेना है। इसी तरह से ये जो दूसरा वाला जो अस्तर है पॉकेट का कपड़ा है इसको भी रखना है दूसरी साइड और फिर सिल लेना है। तो अब इसको भी सिल लेते हैं। अब ये दोनों पीस सिलने के बाद दोनों तरफ हमें ना एक बार टॉप स्टिच करना है। तो उसके लिए देखिए जो अस्तर है उसको इस तरह से अंदर की तरफ करेंगे और जिप को ऊपर की तरफ करेंगे और इसके ऊपर एक बार प्रेस स्टिच कर लेंगे। ठीक है, तो दोनों साइड इसी तरह से कर लेना है। यहाँ पर भी एक बार प्रेस स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से ये प्रेस स्टिच हो गया। अब जिप के दूसरे साइड में हमें जो ये कपड़ा हमने कट किया था ऊपर की तरफ निशान लगाया हुआ था ना, उसको इस तरह से मिलाते हुए सिल लेना है। अब उसके बाद जो पॉकेट वाला कपड़ा है एक और तीसरा वाला कपड़ा लेना है और यहाँ पर देखिए जिप के ऊपर इस तरह से रखेंगे सीधी साइड अंदर की तरफ और फिर इसको भी सिल लेंगे। तो ये देखिए एक साइड ये सिल गया है। अब इसको भी पलट के और फिर यहाँ पर एक बार सिलाई कर लेंगे इस तरह से पलटते हुए यहाँ पर, और फिर फिर ऊपर से यहाँ पर टॉप स्टिच कर लेंगे। अब जिप एक जिप का दूसरा साइड बचा हुआ है तो उसमें ये जो मेन फैब्रिक है इसको इस तरह से मोड़ के मिलाते हुए यहाँ पर सिल लेना है। अब साथ ही साथ इसमें जो पॉकेट है उसको भी रख के सिल लेते हैं। यहाँ पर ऊपर पे की तरफ जो चौथा वाला पॉकेट है उसको यहाँ पर रख के सिलेंगे जिप के ऊपर इस तरह से रखते हुए, और फिर इसको भी सिल लेना है। जो सीधी साइड रहेगी वो अंदर की तरफ रहेगी।
तो अब इसको भी देखिए पलट के थोड़ा सा ये जो जिप है इसको थोड़ा सा खोल के पूरा मतलब किनारे तक, और इसके बाद इसके ऊपर भी प्रेस स्टिच कर लेंगे। तो बहुत ही आराम से ये प्रेस स्टिच हो जाएगा इसके ऊपर। अब ये देखिए हो गया प्रेस स्टिच। अब हमें क्या करना है, ये जो जिप है, जिप के अगल बगल जो दोनों ये पॉकेट वाला कपड़ा है उसको लेना है इस तरह से। यहाँ पर ये ध्यान रखना, ये जिप बीच में आ रहा है ना, फिर उसके बाद ये दोनों पीस को हमें लेना है पकड़ के और फिर तीनों साइड से सिल लेना है। तो यहाँ पर ये जो जिप है उसके नीचे से सिलना शुरू करेंगे और पूरा देखिए तीनों साइड हमें एक किनारे से सिलना शुरू करेंगे और दूसरे किनारे तक सिल लेना है। अब ये एक साइड का सिल गया ना, इसी तरह से हमें जो दूसरा वाला पॉकेट है उसको भी तैयार करना है। तो उसको भी देखिए जिप के जो दोनों अगल बगल जो कपड़ा है उसको लेना है इस तरह से, और फिर यहाँ पर भी देखिए तीनों साइड से सिलना है, बीच में थोड़ा सा छोड़ देना है उसको पलटने के लिए। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा इसको खोल लेते हैं ताकि इसको बाद में पलट सकें। अब क्या करना है हमें, देखिए इसको इस तरह से जो ये दोनों जिप है दोनों को इस तरह से मिलाएंगे और ये जो ऊपर का जो बीच का हिस्सा है वो इस तरह से सीधा रखते हुए और फिर नीचे बिल्कुल बराबर करते हुए सेंटर में यहाँ पर कट कर लगा लेंगे हल्का सा। इसी तरह से दूसरी साइड भी इसको देखिए एकदम बराबर करेंगे और फिर नीचे की तरफ सेंटर में कट लगा लेंगे। अब यहाँ पर दोनों साइड ये कटिंग हो चुकी है। अब इसको देखिए इस तरह से बराबर रखेंगे और फिर इसको किनारा सिल लेना है। पॉकेट को इस तरह से थोड़ा सा हल्का सा ऊपर करते हुए और फिर यहाँ पर देखिए एक साइड पूरा पहले सिल लेंगे, इसको सिल लेना है। इसी तरह से दूसरी साइड भी सिल लेना है।
अभी एक साइड सिलने के बाद ना पहले हम जो हैंगर है उसको रेडी कर लेते हैं, उसके बाद उसको मिलाते हुए दूसरी साइड भी सिलेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए छोटा सा एक कपड़े का टुकड़ा लेना है जिसकी लंबाई है पाँच, साढ़े पाँच इंच और चौड़ाई है इसकी ढाई इंच। अब इसको दोनों तरफ से इस तरह से मोड़ना है और फिर बीच से मोड़ के सिल लेना है। तो अभी हैंगर लगे, इसको इस तरह से बीच से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर अंदर की तरफ जो फोल्ड वाला हिस्सा है वो अंदर की तरफ रहेगा, एकदम सेंटर में रखते हुए, और ये साइड भी सिल लेना है। अब ये दोनों साइड सिल गया है। अब इसमें हमें क्या करना है, जितना भी कोना है ना सबको शेप देने के लिए कट करना है। तो यहाँ पर देखिए एक एक इंच पे हमें चारों कोने पर बॉक्स बना लेना है। तो ये वन बाई वन का, ये पहले ये चारों साइड में वन बाई वन का बॉक्स बना लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ से एक एक इंच पे निशान लगा लिया है मैंने। अब ये निशान लगाने के बाद इसको कट कर लेते हैं। अब इसको कट करने के बाद ये जो पॉकेट है इसमें भी हमें चारों तरफ बिल्कुल ऐसे ही कट लगाना है। वन बाई वन का इस तरह से बॉक्स बना लेंगे, मतलब कि दोनों तरफ एक एक इंच पे निशान लगा के बॉक्स बना लेंगे और फिर इसको कट कर लेना है। अब ये सारी कटिंग हो चुकी है कोनों की। अब इसको देखिए इस तरह से बराबर करते हुए दोनों जो जोड़ है दोनों को सिलाई को जो मिलाते हुए इस तरह से सिल लेना है। इस तरह से बराबर करेंगे और इसको जितने भी कोने हैं सबको ऐसे ही सिलना है। अब ये जो मेन फैब्रिक है इसमें भी देखिए इसको भी इस तरह से बराबर रखते हुए इन चारों कोनों को भी सिल लेना है। तो अब सभी कोनों को इसी तरह से सिल लेते हैं फटाफट।
तो इस तरह से देखिए सभी कोनों की सिलाई हो चुकी है। अब इसके बाद क्या करना है, हमें ये जो पाउच है ना इसको सीधा कर लेना है। तो जहाँ से हमने थोड़ा सा हल्का सा खोल के रखा था वहाँ से इसको सीधा कर लेंगे नीचे की तरफ। तो ये देखिए इसको यहाँ से थोड़ा सा जो जिप है उसको हल्का सा खोल लेंगे, फिर इसके बाद इसको सीधा करेंगे। अब इसको सीधा करने के बाद जो सिलाई हमने छोड़ी थी इसको भी पकड़ के और सिल लेना है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और बहुत ही यूज़फुल होता है इस तरह का जो पाउच होता है। आप इसमें जो छोटे-मोटे कपड़े होते हैं ना उसको भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। आप इसको ज़रूर बनाना, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी-अच्छी नई-नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.